उस रात मेरे ससुर ने मेरा बहुत ज़ोर से हाथ पकड़ा और मुझे अपनी ओर खींचा। ऐसा करते ही मैं उनके ऊपर गिर गई। मैंने खुद को बहुत छुड़ाने की नाकाम कोशिशें की। अगले ही पल उन्होंने मुझे बिस्तर पर धकेल दिया और फिर पूरी रात मेरे साथ। मेरा नाम मोना है। मैं कानपुर में रहती हूँ और मेरी ये कहानी मेरे ही ससुराल में हो रहे मेरे ऊपर अत्याचार की है। भगवान ऐसा ससुर किसी को ना दे, जिस तरह के मेरे थे। मैं उनके इकलौते बेटे की विधवा थी और वो मुझ पर पिछले सात सालों तक जुल्म करते रहे। घर में मौजूद सब लोग मेरे बारे में तरह तरह की बातें कर रहे थे। वो लोग इस बात पर बहस कर रहे थे कि विधवा हो जाने के बाद मुझे अपने मायके में जाकर रहना चाहिए या ससुराल में। मेरी भाभी नहीं चाहती थी कि मैं मायके जाकर रहूँ। वो बार बार यही बोल रही थी कि तू तो जानती ही है, तेरे भाई की आमदनी कितनी कम है, और भी ना जाने वो कितने ही तरह के बहाने बना रही थी। वो मेरे साथ मेरे दो बच्चों का बोझ नहीं उठाना चाहते थे। मेरा भाई भी बार बार मेरे ससुर को यही बोल रहे थे कि आप मोना को इसी घर में जगह दे दीजिए, आखिर वो आपके घर की बहू है। आज मुझे ये एहसास हो रहा था कि मेरे पति के जाते ही मैं कैसे सब पर बोझ बन गई। हर कोई मुझसे पल्ला झाड़ रहा था। मेरी माँ बेचारी चुपचाप बैठी सबकी बातें सुन रही थी और लगातार आँसू बहा रही थी। शायद वो कुछ बोलने की स्थिति में नहीं थी। वो तो खुद ही भाई भाभी के सहारे ज़िंदगी गुजार रही थी, तो वो कैसे ही कुछ कहती, कैसे कह देती कि वो अपनी बेटी को अपने पास रखेगी। मैं चुपचाप सर झुकाकर बैठी थी, ना उनकी बहस में कुछ बोल सकती थी और ना ही अपने लिए कुछ कह सकती थी कि आखिर मुझे क्या करना है। मेरे पति जिनका नाम राज था, उनके जाने के बाद मैं अकेली पड़ चुकी थी। मेरे साथ साथ मेरे दो बच्चे भी अकेले हो गए थे। राज से मेरी लव मैरिज तो नहीं हुई थी, लेकिन शादी के बाद हम दोनों को एक दूसरे से बेपनाह प्यार हो गया था। और फिर जब हमारे दो बच्चे इस दुनिया में आए तो हमारी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल गई। आखिर ये बच्चे हमारे प्यार की निशानी थे और हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छे से गुजर रही थी। ससुराल में मुझे किसी चीज़ की कोई परेशानी नहीं थी। मेरी सासू माँ तो मेरी शादी से पहले ही नहीं थी, उनका देहांत हो गया था। राज सिर्फ़ दो बहन भाई थे। उनकी एक बहन थी जो शादीशुदा थी। उनका ससुराल हमारे घर से बहुत दूर था, जिसकी वजह से वो सिर्फ़ साल में एक बार ही आ पाती थी। घर में सिर्फ़ मेरे ससुर और मेरे पति और हमारे दो बच्चे थे। कुछ दिनों से राज को ऑफ़िस की तरफ़ से कुछ परेशानी हो रही थी, जिसकी वजह से वो बहुत उदास रहने लगे थे। उनकी कंपनी में बहुत लॉस हो रहा था, जिसकी वजह से काफ़ी वर्कर्स को कंपनी से निकाला जा रहा था। राज भी उसी से बहुत परेशान थे कि अगर कंपनी ने उन्हें भी निकाल दिया तो वो दूसरी जॉब कैसे ढूंढेंगे।
क्योंकि अच्छी कंपनी में नौकरी मिलना आज के समय में बहुत मुश्किल है। वो दिमागी तौर पर बहुत परेशान थे। मैं उनको बहुत समझाती और तसल्ली भी देती थी कि आप परेशान मत हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन वो मुझसे बस यही कहते थे कि ये नौकरी भी मुझे बहुत मेहनत करने के बाद मिली थी। काफ़ी दिनों तक मैं बेरोजगार की तरह यहाँ वहाँ घूमता रहता था। मुझे इस बारे में बिल्कुल पता ही नहीं चला कि उन्होंने इस परेशानी को अपने दिल दिमाग में कब उतार लिया। वो इस हद तक परेशान हो गए थे कि वो दिमागी तौर पर बीमार हो गए। फिर एक दिन उनकी कंपनी से बहुत बुरी खबर आई, जिसने मेरी दुनिया हमेशा के लिए उजाड़ दी। पता चला कि मेरे पति को भी नौकरी से निकाल दिया गया है और उनके साथ के वर्कर्स का कहना था कि ये बात सुनकर उसे अचानक ही दाईं तरफ़ बहुत तेज दर्द उठा। हमने उसे कहा भी कि वो आराम कर ले, पर वो नहीं माना और अपने दर्द को नजरअंदाज करके काम करने में व्यस्त था। और फिर पसीने से उसका चेहरा लटपट हो गया और वो कुर्सी पर बैठे बैठे बेहोश हो गया। हम सब तुरंत उसे लेकर हॉस्पिटल पहुँचे, जहाँ हमें बाद में ये पता चला कि राज को हार्ट अटैक आया था, जो उनके लिए जानलेवा साबित हुआ। मेरे दोनों बच्चे इतने छोटे थे कि अभी स्कूल भी नहीं जाते थे। छोटा वाला बेटा तो ढाई साल का था, जबकि बड़ा बेटा चार साल का। मुझ पर तो जैसे मानो दुखों का पहाड़ टूट पड़ा था। इतनी बड़ी ज़िंदगी मेरे आगे खड़ी थी। मेरे भाई की बातों से ज़ाहिर था कि वो मुझे किसी भी तौर पर अपने पास रखने के लिए तैयार नहीं था। मेरे ससुर ने भी कह दिया कि राज के जाने के बाद मोना इस घर, मोना का इस घर पर पूरा हक है। मेरे भाई और भाभी ये बात सुनकर तो बहुत खुश हुए और मेरे ससुर को कहने लगे कि आपका दिल कितना बड़ा है, जो अपनी बहू और अपने पोतों को इतना ख्याल कर रख रहे हैं। मेरे ससुर पहले आर्मी में नौकरी करते थे और अपनी रिटायरमेंट के बाद वो आज़ादी की ज़िंदगी गुजार रहे थे। उन्हें उनकी पेंशन मिलती थी और वो इतनी थी कि अगर वो अपने साथ चार आदमियों को भी पाल लेते तो भी उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन एक नंबर के कंजूस थे, क्योंकि अपनी पेंशन सारी वो बैंक में जमा कर देते थे और हमें एक पाई नहीं देते थे। मेरे ससुर नीचे वाले कमरे में रहते थे, मैं तीनों टाइम का खाना उनके कमरे में पहुँचा दिया करती थी और चाय भी अक्सर मैं उनके कमरे में ही दे देती थी। कभी कभी तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती थी अपने ससुर के व्यवहार से और राज को कहती थी कि हम आपके पिताजी की इतनी सेवा क्यों कर रहे हैं? वो तो अपनी कमाई में से एक रुपया भी हम पर खर्च नहीं करते। तो राज मुझे समझाते हुए कहते कि आखिर उन्होंने अपनी दौलत का करना क्या है? सब हमारे लिए ही तो है। जमा कर रहे हैं तो करने दो। ये बातें सुनकर मैं खामोश हो जाती और सोचती थी कि राज बोल सही रहे हैं। राज के मुझे छोड़ जाने के बाद वो रिश्ता भी मेरे लिए खत्म हो चुका था। लेकिन हाँ वो एक रिश्ते से मेरे बच्चों के दादा भी थे। मैं अपनी माँ की मजबूरी समझ रही थी कि उनको कुछ ना बोलने की वजह भी।
मुझे समझ आ गई थी। मेरी माँ भाई के आगे कुछ भी नहीं कह पा रही थी। मेरे पति राज को मरे हुए अभी कुछ ही दिन हुए थे, इसलिए मैं बाहर आ जा भी नहीं सकती थी और ना ही किसी पराये मर्द के सामने जाती थी। इसलिए चुपचाप अपनी ज़िंदगी का फैसला होते देख रही थी। मेरी ननद राज के मरने पर भी आ नहीं सकी, क्योंकि वो प्रेग्नेंट थी और उनका आखिरी समय चल रहा था। मुझे उनके लिए बहुत बुरा भी लगता था। बेचारी का सदमे से बहुत बुरा हाल था। वो तो अपने भाई की खबर सुनते ही बहुत बेचैन हो गई थी। अपने भाई की मौत पर आखिरी बार उसको देखने तक नहीं आ पाई थी। इस हालात में वो सिर्फ़ दुख जताने के सिवा कुछ कर भी तो नहीं सकती थी। फिर माँ और भाई मेरे सर पर हाथ रखकर चले गए। जाते जाते माँ ने मुझसे बस यही कहा कि बेटी, अगर तुम्हें कभी भी कोई भी परेशानी हो तो उसी समय मुझे बता देना। मैं अपनी माँ की बात सुनकर बहुत भाविक हो गई और उनके गले लगकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। मैंने रोते हुए कहा कि माँ, अब ज़िंदगी में परेशानियों के सिवा बचा ही क्या है? लेकिन उनकी ये तसल्ली भरी बातें मेरे दिल को सुकून ज़रूर पहुँचा रही थी। उन लोगों के जाने के बाद अब इससे बहुत परेशान हो रही थी कि इतने बड़े घर में अब मैं अपने ससुर के साथ अकेले कैसे रहूँगी। मेरे ससुर तो पूरा दिन नीचे अपने कमरे में ही रहते हैं। वो कभी भी ऊपर नहीं आते थे, बल्कि मैं ही उनका खाना देने और चाय देने के लिए नीचे जाती थी। बच्चे भी खेलने नीचे ही जाते थे, पर मेरे ससुर को हमारे बच्चों से कोई खास लगाव कभी था ही नहीं। इसलिए वो थोड़ी बच्चों से बात ज़रूर कर लिया करते थे, लेकिन फिर यही कहते कि ऊपर जाओ अपनी माँ के पास। राज मुझे हमेशा कहते थे कि वो अपनी आर्मी वाली लाइफ गुजार कर आए हैं, बहुत डिसिप्लिन में रहे हैं सारी ज़िंदगी तो उन्हें प्यार ज़ाहिर करना नहीं आता, बस इसलिए बच्चों के साथ ऐसा बर्ताव कर देते हैं। कोई बात नहीं, अपनी ज़िंदगी के मालिक हैं, वो जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। अब मैं अपनी छोटी छोटी जरूरतें पूरी करने के लिए अपने ससुर की मोहताज हो गई थी। मुझे कुछ भी मंगवाना होता तो मुझे उनसे ही कहना पड़ता था। मुझे ऐसा करना बहुत ही खराब लगता था। अब मैं यही सोचने लगी थी कि अब मुझे ससुर के साथ ही अपनी ज़िंदगी गुजारनी होगी इसी तरह से। राज के जाने के बाद मुझे सारी ज़िम्मेदारी अकेले ही उठानी थी। मैं उसी समय अपने बिस्तर से उठी और किचन में जाकर खाना बनाने लगी। मैं सोच रही थी कि बच्चों को उठने से पहले खाना बनाकर तैयार कर देती हूँ। जल्दी जल्दी मैंने सारा खाना बनाकर किचन में रख दिया। वहीं किचन में खड़े खड़े ही मैं ये सोचने लगी कि अब मुझे खाना लेकर अपने ससुर के पास जाना होगा। पहले अजीब नहीं लगता था, पर अब लग रहा है। पहले की बात भी तो कुछ और थी ना, लेकिन अब नीचे जाने में बहुत अजीब सा लग रहा था। लेकिन फिर मेरे दिल में ख्याल आया कि आखिर पैसों और घर, बच्चों की ज़रूरत के लिए भी तो मुझे उनके आगे हाथ फैलाने पड़ेंगे ही ना। तो फिर उनका कोई काम करने में क्या हिचकिचाना। यही सोचने के बाद मैंने एक ट्रे में सारा खाना रखा और अपने ससुर को देने के लिए नीचे चल, चली गई। नीचे जाकर मैंने उनके कमरे में बेड पर खाना रखा। उनके कमरे के बाथरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। शायद वो नहा रहे थे। मैं सोचने लगी कि जब तक वो नहाकर आएँगे, खाना तो ठंडा हो जाएगा। यही सोचकर मैंने बिस्तर से खाना उठाया।
और वापस मुड़ने लगी। तभी बाथरूम का दरवाज़ा खुला और ससुर जी ने कहा कि मैं नहा लिया हूँ। मेरे हाथों में खाने की ट्रे थी उस समय। ससुर जी ने सिर्फ़ पजामा पहन रखा था। उनके ऊपर पूरे शरीर पर दूसरा कोई कपड़ा नहीं था। मैंने अपनी नज़रें झुका ली और फिर उनसे कहने लगी कि मैं आपके लिए खाना लाई थी। उन्होंने मुझसे कहा, खाना बेड पर रख दो। खाना उनके बेड पर रख कर मैं वापस मुड़ ही रही थी कि अचानक मैं पीछे खड़े ससुर जी से टकरा गई। मैंने उनसे कहा कि माफ़ कीजिएगा, मुझे पता नहीं था कि आप मेरे बिल्कुल पीछे खड़े हैं। वो भी मुझसे माफ़ी मांगने लगे और कहने लगे, कोई बात नहीं, दरअसल मैं अपना चश्मा उठा रहा था। मैं जल्दी से घबराकर कमरे से बाहर आ गई। मुझे बड़ा अजीब सा महसूस हो रहा था। मैं भागकर अपने कमरे में चली गई। महीने का सारा राशन भी तो खत्म हो गया था। मैं सोच रही थी कि ससुर जी से बोल देती हूँ कि राशन भरवा दे। मुझे उनको बोलने में बहुत ज़्यादा झिझक भी होती थी। हिम्मत ही नहीं होती थी उनसे कुछ मांगने की। इतने में बच्चे भी आ गए तो उनको खिलौने देकर मैं नीचे ससुर जी से बात करने के लिए चली गई। वो आराम कर रहे थे लेकिन उठे थे। कमरे में हर तरफ़ अंधेरा सा था और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने बहुत धीमी आवाज़ में उनसे कहा कि ससुर जी, मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। वो आवाज़ सुनकर एकदम से उठ गए और अपने पास ही पड़े लैंप पर हाथ मारकर लाइट जला दी और फिर मुझे इशारे से अपने पास बुलाया और कहा, आओ यहाँ मेरे पास बैठो। उनका ऐसा कहना मुझे बहुत अजीब लगा था, लेकिन राशन की बात भी तो करनी ज़रूरी थी तो इसलिए चुपचाप जाकर उनके सामने दूसरी तरफ़ को बैठ गई। कमरे का माहौल अजीब सा था, एक अजीब सी घबराहट हो रही थी मुझे वहाँ, क्योंकि हम दोनों कमरे में बिल्कुल अकेले थे। अगर आपको सच बताऊँ तो मुझे डर भी लग रहा था। मैंने जल्दी से उनसे कहा कि ससुर जी, राशन पूरा खत्म हो चुका है, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी अगर आप भरवा देंगे तो। मेरी बात सुनकर वो कहने लगे, क्यों नहीं? आखिर मैंने तुम्हारी और बच्चों की ज़िम्मेदारी उठाई है। अब से तुम लोगों को किसी भी चीज़ की कोई परेशानी नहीं होगी। तुम बिना झिझक के मुझसे अपनी सारी बातें कह सकती हो। अब से तुम्हें किसी भी चीज़ के लिए परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इन बातों के दौरान उनकी नज़र मुझ पर ही जमी हुई थी। बहुत ही अजीब नज़रों से वो मुझे देख रहे थे। मैं तो अपनी नज़रें झुकाकर सिमट कर बैठी थी। तभी वो आगे मुझसे कहने लगे कि मोना, एक बात बताओ, राज के जाने के बाद से तुम्हें उसकी कमी तो महसूस होती ही होगी ना? आज उनके ऐसे शब्द मुझे कुछ मतलबी से लग रहे थे। मैंने झुकी नज़रों से कहा कि जी ससुर जी, राज की तो मुझे हर वक्त याद आती है। उनके बिना सब कुछ सूना सूना सा लगता है। जब से वो गए हैं तब से मेरी ज़िंदगी का तो जैसे मकसद ही खत्म हो गया है। आगे वो कहने लगे कि मुझे भी हर वक्त तुम्हारी सास यानी कि अपनी पत्नी की बहुत कमी महसूस होती है। आज उसको मरे कितने साल गुजर गए हैं, लेकिन मेरे दिल में कभी भी दूसरी शादी का कोई ख्याल ही नहीं आया। पर तो मुझे पत्नी की ज़रूरत तो थी।
हमेशा ही उसकी कमी खलती थी। तुम खुद देख लो, मैं कितना फिट हूँ। तुमने कभी ये नहीं सोचा कि मेरी ज़िंदगी में किसी औरत को ही ले आओ। वो मेरा ध्यान अपनी ओर खींचने की कोशिश कर रहे थे। आप लोगों को बता दूँ कि बेशक उनकी उम्र ज़्यादा थी, पर वो कहीं से भी बूढ़े नहीं लगते थे। उनकी ऐसी बातें सुनकर जल्दी से वहाँ से उठने लगी। उन्होंने अचानक मेरे हाथ के ऊपर अपना हाथ रख दिया और मुझसे कहने लगे कि तुम किसी भी चीज़ के लिए बिल्कुल परेशान मत होना। तुम्हारी जो भी इच्छा या फिर कैसी भी ज़रूरत हो मुझे बताना। परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हारी हर तरीके से मदद करूँगा। उनके हाथ मेरे हाथों पर धरे हुए थे और मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा था। मेरा शरीर तो अंदर से कांपने लगा था। मैंने धीरे से अपना हाथ खींच लिया और जल्दी से उठकर खड़ी हुई। फिर उनसे कहने लगी कि ससुर जी, आप जल्दी से राशन भरवा दीजिएगा। ये कहकर मैं तुरंत वहाँ से सीढ़ियाँ चढ़ती हुई अपने ऊपर कमरे में चली गई। उनका हाथ मुझे अपने हाथों पर अभी भी महसूस हो रहा था और फिर मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। फिर ना जाने क्यों मैं सीधा वॉशरूम में अपने हाथ धोने चली गई। अब तो मेरी कोई भी हसरत नहीं बची थी और अब तो मैं अपनी पूरी ज़िंदगी सिर्फ़ और सिर्फ़ राज के नाम पर ही गुजारना चाहती थी। दूसरे ही दिन ससुर जी ने राशन लाकर किचन में रखवा दिया। इसमें कोई दो राय नहीं कि उनके पास पैसों की कोई कमी नहीं थी। इतने सालों से पेंशन के नाम पर जो रकम आ रही थी, वो बैंक अकाउंट में ही वो जमा ही तो कर रहे थे। अब तो वो बच्चों के लिए भी खाने पीने का सामान, खिलौने लाने लगे थे, जिन्हें देखकर बच्चे तो बहुत खुश हो जाते थे। लेकिन मैं सोचती थी कि ससुर जी ने राज के होते हुए तो कभी भी मेरे बच्चों पर ऐसे उपकार नहीं किए। पर यही लगता था कि शायद ये सोचकर कर रहे हो कि ये बच्चे अब यतीम हो चुके हैं। मैंने समय निकालकर सारा राशन किचन में लगा दिया। एक दिन खाना खाकर दोपहर के समय अपने दोनों बच्चों के सोने के बाद मैं नहाने बाथरूम में चली गई। जैसे ही नहाकर बाहर आई तो ससुर जी मेरे कमरे के बाहर, कमरे में ही खड़े थे। उन्हें अचानक देखकर मैं तो दंग ही रह गई। मेरे पास दुपट्टा भी नहीं था, मेरे गीले बाल भी खुले हुए थे। मेरे बालों से पानी टपक टपक कर मेरे सारे कपड़ों को भिगा रहा था। उन्हें इस तरह से अचानक अपने सामने देखकर मैं शर्म से पानी पानी हो गई थी। मैं उनसे कहने लगी कि ससुर जी आपका कोई का, आपको कोई काम था क्या? उनकी नज़रें मेरे शरीर से हट नहीं रही थी। उनकी नज़रों से एक अजीब सी प्यास झाँक रही थी। वो मुझे बिल्कुल अजीब सा महसूस करवा रहे थे उस समय। अब मैं बखूबी समझ चुकी थी कि उनके दिमाग में क्या चल रहा है। वो मुझे देखते हुए कहने लगे कि आज पता नहीं क्यों मुझे बहुत अकेलापन महसूस हो रहा है, इसलिए सोचा कि कुछ देर तुम्हारे पास बैठ जाऊँ। मैं भी नज़रें झुकाए उनसे बोली कि जी ससुर जी, क्यों नहीं? मैंने उनसे कहा कि हम यहाँ बैठकर बातें कर सकते हैं। तो वो कहने लगे कि नहीं नहीं, यहाँ बात करना सही नहीं होगा, बच्चे भी तो सो रहे हैं यहाँ। अगर हम यही बातें करेंगे तो बच्चों की भी तो नींद खराब हो जाएगी। चलो दूसरे कमरे में चलते हैं। मैं उनकी बातें सुनने और मानने दोनों पर मजबूर थी, क्योंकि मेरा और मेरे बच्चों का सारा खर्चा उन्होंने ही तो उठाना था। इसलिए मैंने अच्छे से दुपट्टा ओढ़ा और उनकी बात मानकर दूसरे कमरे में चुपचाप चली गई।
दूसरे कमरे में जाने के बाद मैं बेड पर बैठ गई और ससुर जी भी मेरे बराबर में ही बैठ गए और फिर मुझसे कहने लगे कि आज मुझे अपनी पत्नी की बहुत याद आ रही है। जब तक वो ज़िंदा थी, उसने कभी भी मुझे किसी भी चीज़ की कमी महसूस नहीं होने दी। मैं अब तुमसे ये चाहता हूँ कि तुम उसकी कमी को मेरी ज़िंदगी में पूरा कर दो। फिर उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझसे कहने लगे, देखो, इस शहर में मेरी बड़ी इज़्ज़त है और मैं ये नहीं चाहता कि कल को मेरे बारे में कोई भी बात बनाए कि इसने तो अपनी जवान बहू को अपने साथ रखा है, इसलिए तुम घर की बातों को घर के बाहर नहीं जाने दोगी, ना ही आस पड़ोस की औरतों को ज़्यादा घर बुलाओगी। मुझे अपने घर में औरतों का आना जाना बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं उनकी बातें सुनकर बहुत हैरान थी। मैंने तुरंत अपना हाथ उनके हाथ में से खींच लिया। उसके बाद मैंने अपना सर झुकाकर उनसे कहा कि ससुर जी, आप परेशान मत हो, जैसा आप कहेंगे मैं वैसा ही करूँगी। यहाँ कोई औरत नहीं आएगी और मैं किसी को भी अपने घर की बातें नहीं बताऊँगी। आपने मेरे और मेरे बच्चों की ज़िम्मेदारी उठाई है, इसलिए मैं आपको वैसे ही बहुत ज़्यादा एहसानमंद हूँ। वो मेरे शरीर को बहुत ही गंदी निगाहों से देख रहे थे। मेरा दिल तो बहुत बुरी तरह से धड़क रहा था, क्योंकि उनकी नज़रें मुझे आज बहुत बदली सी महसूस हो रही थी। फिर वो धीरे धीरे से खिसक के मेरे और ज़्यादा करीब आने लगे और पीठ पर हाथ फेरने लगे। मैं एकदम से उठ खड़ी हुई और बेहद कड़क शब्दों में मैंने उनसे कहा कि ससुर जी, ये आप क्या कर रहे हैं? आपको शर्म नहीं आती? मेरे मुँह से ये अल्फाज बेहद धीमे निकले थे, मानो मेरी आवाज़ ही अटक गई हो। वो उसी समय उठे और मेरे सामने आ गए और मुझसे बोले कि देखो, शुरू शुरू में हो सकता है तुम्हें अजीब लगे, लेकिन धीरे धीरे तुम्हें इसकी आदत हो जाएगी। वो मुझे जो समझाना चाह रहे थे मुझे बहुत अच्छे से समझ आ रहा था, लेकिन मैं तब भी उनकी बात को समझना नहीं चाहती थी। उन्होंने अपने दोनों हाथ मेरे कंधे पर रखे और कहने लगे कि देखो, मैंने तुम्हारी और बच्चों की इतनी भारी ज़िम्मेदारी उठाई है, इसके बदले में तुम्हारा कुछ फर्ज नहीं बनता क्या? तुम्हें भी मुझे खुश रखना पड़ेगा। अभी तो मैं चला जाता हूँ, लेकिन तुम अच्छी तरह सोच लो और समझ लो। अगर यहाँ रहना है तो मुझे खुश करना होगा, वरना कहीं और जाकर रहो। उनकी गंदी निगाहों से मुझे घिन आ रही थी। ये बात बोलकर वो चले गए। मैं वहाँ बैठे बैठे ही जोरों से कांप रही थी। वो ऐसा कैसे सोच सकते थे मेरे बारे में? आखिर मैं उनके बेटे की विधवा थी। उन्हें शर्म नहीं आई ऐसी बात सोचते हुए? बहू भी तो बेटी ही होती है। एक दो दिन ऐसे ही गुजर गए। मुझे उनके सामने जाने से भी अब डर लग रहा था। अब जब भी मुझे उन्हें खाना देना होता तो मैं फटाफट रखकर ऊपर आ जाती थी। उनके कमरे में एक मिनट भी नहीं रुकना चाहती थी अब मैं। और फिर एक दिन वही हुआ जिसका मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। मैं अपने कमरे में बच्चों के साथ सो रही थी, क्योंकि गर्मियों का मौसम था। गर्मी की वजह से कमरे का दरवाज़ा भी खुला हुआ था। हमारे कमरे में एसी नहीं था और बाहर आँगन में सोते हुए मुझे डर लगता था, इसलिए मैं कमरे का दरवाज़ा खोलकर ही सोती थी। मुझे अचानक ऐसा महसूस हुआ जैसा कोई करीब खड़ा है और मुझे जगाने की कोशिश कर रहा है। मैं नींद से उठ, उठी। दुपट्टा तो वैसे ही मेरे पास नहीं था। धीरे धीरे आँखें खोली तो ससुर जी सामने खड़े थे।
मैं एकदम से घबरा कर उठ गई। मैंने कांपते हुए शब्दों से कहा कि ससुर जी, आप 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 यहाँ? वो कहने लगे, डरो मत, मुझे तुमसे कुछ काम था। मेरे सर में बहुत तेज दर्द हो रहा है, थोड़ी देर मेरा सर दबा दो। मैं जल्दी से उठी और वहाँ सोफे पर रखा दुपट्टा उठाया और ओढ़ लिया और अपने ससुर जी से कहा कि अगर आप कहें तो आपके लिए चाय बना देती हूँ। लेकिन वो कहने लगे कि नहीं नहीं, चाय नहीं, तुम बस अपने इन खूबसूरत हाथों से मेरा सर दबा दो। चाय में तो वैसे भी कैफीन होता है, इसको पीने से दर्द और बढ़ जाएगा। मैं नीचे कमरे में तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। ऐसा बोलकर वो चले गए। मैं हैरान, परेशान सी वहीं खड़ी रह गई। आधी रात के समय नीचे कमरे में उनके पास जाना मुझे पहाड़ चढ़ने के बराबर लग रहा था। लेकिन उनकी बात मानना भी ज़रूरी था, क्योंकि उनकी नाराज़गी उठाने की स्थिति में मैं नहीं थी। आखिरकार वो मुझे और मेरे बच्चों को पाल रहे थे। अपनी मजबूरी के बारे में सोचते हुए अपने कदम नीचे की तरफ़ बढ़ाने लगी। कमरे का दरवाज़ा मैंने हल्के से बंद कर दिया था ताकि बच्चे ना उठ जाएँ। नीचे कमरे का दरवाज़ा पहले से ही खुला था, जैसे मेरे ही आने का इंतज़ार कर रहे थे वो। फिर मुझे आता देखकर वो बेड पर जाकर लेट गए और मुझे कहने लगे कि जल्दी से मेरा सर दबा दो, कब से मैं तुम्हारे आने का इंतज़ार कर रहा हूँ और सोने की भी कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मुझे नींद ही नहीं आ रही। मैं हल्के हाथों से उनका सर दबाने लगी। उनके माथे को छूते हुए मेरे हाथ बहुत तेज़ी से काँप रहे थे। काफ़ी देर तक मैं उनका सर दबाती रही कि अचानक उन्होंने अपना सर उठाकर मेरी गोद में रख दिया। मेरा दिल किसी सूखे पत्ते की तरह पूरी तरह काँप रहा था। ये क्या हो रहा था मेरे साथ? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। क्या वो मुझसे कोई गलत संबंध बनाना चाहते थे? मैं धीरे से उठने लगी ही थी कि अचानक उन्होंने झटके से मुझे खींचा और अपने ऊपर गिरा लिया। मैंने बहुत नाकाम कोशिश की थी उनसे अपने आप को छुड़ाने की, लेकिन उनका वजूद बेहद ताकतवर था। उन्होंने मुझे इतनी ज़ोर से पकड़ा हुआ था कि कोशिशें, कोशिशों के बावजूद भी उनसे खुद को छुड़ा पाना मुझे नामुमकिन सा लग रहा था। मैंने उनसे कहा कि ससुर जी, आप ये क्या कर रहे हैं? आप ऐसी गंदी हरकतें मेरे साथ कैसे कर सकते हैं? मैं आपके मरे हुए बेटे की बीवी हूँ। कम से कम आप इस बात का तो ख्याल कीजिए। वो मुझ पर चिल्लाकर कहने लगे, जब तक मेरा बेटा था तभी तक तुम मेरी बहू थी। उसके बाद मेरा तुमसे कोई रिश्ता नहीं। तुम सिर्फ़ मेरे लिए एक पराई औरत हो। अगर तुम्हें इस घर में रहना है तो मेरे मुताबिक चलना होगा। एक झटका और देकर उन्होंने मुझे बेड पर गिरा दिया और मेरे वजूद को बिल्कुल बेबस कर दिया। आँसू थे कि मेरी आँखों से रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे और आखिरकार उन्होंने अपना मकसद पा लिया था। मैं बिल्कुल बेजान सी उनके सामने बेड पर पड़ी थी। जब उनका मुझसे दिल भर गया तो वो मुझसे कहने लगे कि जाओ, अब तुम ऊपर जाओ और खबरदार तुमने अगर किसी को इसके बारे में बताया। वैसे भी लोगों को पता है कि मैं कितना शरीफ इंसान हूँ। मोहल्ले में मेरी बहुत इज़्ज़त और नाम है। अगर तुमने किसी के सामने भी अपनी ज़ुबान खोली तो मैं सबको यही कहूँगा कि अपने पति के मरने के बाद तुम मुझसे अपना नाजायज रिश्ता बनाना चाहती हो। कुछ ही देर में मैं ये साबित कर दूँगा और तुम जानती हो कि मैं ऐसा कर सकता हूँ।
मैंने भी अपने बिखरे हुए वजूद को समेटा और अपने जख्मी दिल को लिए ऊपर दौड़ते हुए चली गई। मेरे मासूम बच्चे बेखबर से सो रहे थे। उन्हें तो ये नहीं मालूम था कि उनकी माँ के ऊपर क्या गुजरी है। मैं जिन परेशानियों से गुजर रही थी, उनसे मेरा दिल तो फटा ही जा रहा था। मैं उसी समय बाथरूम में नहाने चली गई। मुझे आज अपने ही शरीर से घिन आ रही थी। मुझे क्या पता था कि दूसरी सुबह मेरे लिए पिछली रात से भी ज़्यादा खतरनाक होगी। मैं किचन में रोते हुए नाश्ता बना रही थी। मेरा दिल किसी काम में नहीं लग रहा था। अब तो मैं नीचे जाने से भी कतराने लगी थी, लेकिन मुझे अपने ससुर को नाश्ता तो देना ही था। ये सब सोच ही रही थी कि मेरे ससुर जी ऊपर आ गए और कहने लगे कि तुम नाश्ता लेकर नीचे क्यों नहीं आई? मैंने उनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया और चुपचाप खड़ी रही। वो धीरे से कहने लगे, देखो रात को जो भी हुआ उसको भूल जाओ, अपनी ज़िंदगी अच्छे से गुजारो और खाओ पियो, ज़िंदगी के मज़े लो। अगर मुझे ऐसे ही खुश करती रहोगी तो मैं भी तुम्हें हमेशा खुश रखूँगा। रानी बनाकर रखूँगा अपनी। राज की कमी तो तुम्हें कभी महसूस होगी ही नहीं। उनकी बातों को सुनकर मैंने गुस्से में अपना मुँह फेर लिया, चुपचाप नाश्ता ट्रे में रखकर उनके हाथ में पकड़ा दिया। पूरा दिन घर में मैं, मेरे ससुर और मेरे बच्चे ही रहते थे। बाहर का कोई भी इंसान हमारे घर में आता ही नहीं था। अब से वो हफ़्ते में एक या दो बार मेरे साथ यही पाप करते थे। कई बार मन करता था कि माँ और भाई को ससुर के बारे में बता दूँ और हमेशा के लिए अपने बच्चों को लेकर यहाँ से कहीं दूर चली जाऊँ। लेकिन बस यही सोचकर डर जाती थी कि कहीं मेरे ससुर भाई को ये ना कह दे कि मेरा ही किरदार खराब है। दिन यूँ ही गुजरते गए और मैं हर रोज उस गंदे माहौल में पिसती रही। दिन प्रतिदिन मेरे लिए ये सब कुछ एक सजा जैसा हो गया था। उन्होंने मेरे बच्चों का शहर के सबसे मशहूर स्कूल में एडमिशन करवा दिया था। उनका कहना था कि अगर तुम मेरा कहना मानती रहोगी तो वो मेरे बच्चों को यूँ ही अच्छी ज़िंदगी देते रहेंगे। उनके आराम के लिए हर अच्छी से अच्छी चीज़ घर में लाते रहेंगे। लेकिन मैं तो अब सिर्फ़ एक ज़िंदा लाश ही थी। मैं सिर्फ़ अपने बच्चों के लिए ज़िंदा थी और ये सब कर रही थी। कई बार ख्याल आया कि खुद को कुछ कर लूँ। फिर लगा कि मेरे बाद मेरे बच्चों का क्या होगा। आखिर ये राज की निशानी थे। एक दिन वही हुआ जिसकी मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। एक दिन जब बच्चे स्कूल गए तो मेरे ससुर ने मुझे फिर से अपने कमरे में बुला लिया। मेरा दिल तो कर रहा था कि आज तो मैं किचन में रखा चाकू उठाकर उनका खून ही कर दूँ। सात सालों से मैं ये सजा भुगत रही थी। अब मेरी बर्दाश्त की हद खत्म हो चुकी थी। वो मुझे खींचते हुए अपने कमरे में ले गए और गलती से शायद उन्होंने अपने कमरे का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया। वो मुझे ऐसे खींच रहे थे जैसे मैं कोई जानवर हूँ। लेकिन अचानक से कब मेरी ननद वहाँ कमरे में आ गई, कुछ पता ही नहीं चला। उस दिन उसने अपनी आँखों से अपने पिता को मेरे साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करते हुए देख लिया था। उसकी आँखों में अपने पिता के लिए नफरत साफ़ दिख रही थी। मैं ज़ोर ज़ोर से रो रही थी और कह रही थी कि मुझे छोड़ दीजिए। उनके आगे हाथ पैर भी जोड़ रही थी।
उनकी विनती कर रही थी कि ससुर जी भगवान के लिए बस करें और मुझे जाने दीजिए। अब बहुत हो गया। मेरी ननद ने ये सब कुछ अपनी आंखों से देख लिया था। वो उसी समय अपने पिता के पास गई और कहने लगी कि मैं तो सोचती थी कि मेरे पिता कितने बड़े दिल के आदमी हैं, जिन्होंने अपने बेटे के मरने के बाद अपनी विधवा बहू और बच्चों की जिम्मेदारी उठा ली। लेकिन मैं, मुझे ये नहीं पता था कि आप इतने घिनौने इंसान निकलेंगे जो अपनी बहू से अपनी हवस पूरी कर रहे हैं। वो राज भाई की पत्नी है। आज मुझे पता चला कि आपने तो अपने मतलब की वजह से भाभी को इस घर में रहने दिया था। काश आपने भाभी को गलत नजरों से देखने की जगह एक बेटी की नजर से देखा होता। मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। आप इतना कैसे गिर गए? मुझे शर्म आ रही है आपको आज पापा बोलने में। आज से मेरा और आपका कोई रिश्ता नहीं, आप मेरे लिए मर चुके। आप भी भूल जाना कि आपकी कोई बेटी भी थी, क्योंकि मुझे ऐसे आदमी से कोई रिश्ता नहीं रखना जो किसी की बेटी को बेटी ना समझे। आपने एक बार भी नहीं सोचा कि अगर कल को ये सब आपकी बेटी के साथ हो तो कैसा लगेगा आपको? मेरी ननद रोती हुई वहां से चली गई। ससुर जी चुपचाप उनकी सारी बातें सुन रहे थे, जिनको अभी तक भी ससुर और बहू के रिश्ते का एहसास नहीं हुआ था। और फिर अचानक एक दिन पता चला कि वो अपना सब कुछ छोड़ छाड़ कर कहीं चले गए हैं। किसी को उनके बारे में कुछ पता नहीं चल पाया आखिर वो कहाँ गए। लेकिन उनके कमरे में कागज जरूर मिला था जिस पर वसीयत बनी हुई थी। वो अपना सब कुछ मेरे और मेरे बच्चों के नाम कर गए थे। शायद उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया था, इसलिए उन्होंने अपनी सारी जायदाद मेरे और मेरे बच्चों के नाम कर दी। जैसा मेरे साथ हुआ, भगवान ना करे कि किसी के भी साथ हो। मैं प्रार्थना करती हूँ कि हर विधवा औरत को एक अच्छी जिंदगी मिले और इज्जत भी मिले। I hope आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने प्यारे से कमेंट नीचे ड्रॉप कर दीजिए। मिलूंगी आपसे नई कहानी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।